हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टू आवर चैनल जी पीएसी नेटवर्क मेतरो आज ना वीडियो नी अंदर आपरे चर्चा करवाना छे ब्रीक अने ब्रीक मेशनरीना जेतला आपन टोप मोस्ट वन लाइन क्वेशन्स चे जे वारं वार एक्जाम मा पुछाए छे ए तमाम क्वेशन्स नो आज ना वीडियो मा आपने चर्चा करशू लेक्चर नमबर वन ने अंदर आपने चर्चा करे रेती ब्रीक अने ब्रीक मेशनरीना जेतला अपन important topics छे ए important topics मादे निकरता जे questions ये questions अन थियरी ने आज ना वीडियो माँ आपने one line questions कम्प्रीट करी दईए एले कि तमारो ब्रीक नो topic छे एले कम्प्रीट थे याशे अने तो तमें social media ने अंदर connect थाव माँगता होई तो आ ideas पने follow करी सकोचो साथे कोई पन questions अत्वर doubt होई तो तमें मने Instagram में message पन करी सकोचो अने आपना दरेक दरेक PDF as well as daily current phase अन्य विश्यों ने जे quiz थाई शे एक quiz माँपादी सेवे थवा मारत में GPSC network नामे टेलीग्राम चैनल माँपन जोइंग गरी सकोचो तो सरुवात करी आज ना आ वीडियो नी first of all आजनों आपनों first questions चे the weight of standard brick should be the word लेके एक standard brick नो weight केटलो थासे तो याद रखवानू छे मित्रो 3 kg अथवा तो किलो न्यूटन माँ पुछे तो 30 kg अन्य ग्राम माँ पुछे तो 3000 ग्राम आपने याद रखवानू छे आगर आपला questions नहीं बात करी है तो number of standard brick in a one cubic meter of brick machinery is the word एक लेके one meter cube नी अंदर मा केटली number of brick चे नों समावेस्ता से तो के 500 number of brick आगने बदी एक्जामा question पुछानों छे एकला माटे आपने जरूरी ए वाचो जोई है आगर एगना मुझजबच questions चे the weight of one cubic meter brick earth is the word लेके weight of one cubic meter पुछो चे तो हमना आपने जोई मुझजब के one meter cube नी अंदर मा केटली number of brick समावेस्ता से तो के 500 number of brick समावेस्ता अने दरेके दरेक ब्रीक नो वजन गेटलो है तो के एक ब्रीक नो वजन आपने खबर चे त्रोंड किलो ग्राम जेटलो तो टोटल केटलो थे यासे तो के 500 किलो ग्राम बराबर पंदर सो केजी जेटलो वेट हसे वन क्यूबिक मिटर नी अंदर मा अने जो तमने 10 मिटर क्यूब माट पुछे तो के multiply करो 10 वड़ें तो आंसर थे यासे पंदर हजार किलो ग्राम जेटलो बराबर आपरकाना questions चे एक जमा पूछाता होई चे पर अनो डायरेक लि याद होई तो calculate करवा ना जवाई तो बाकिना जा questions चे एनी उपर पर टाइम छे वेज थाई सके चे अगर आपनो questions चे तो basic refractory brick consist of the water तो जे basic refractory brick चे मित्रो एसू consist कर से तो के magnesia brick consist कर से तेवीज रिते terakota is a burn in the water terakota सू चे मित्रो तो के एक पक्वेली माटी चे बेक अर्थ चे इनने केनी अंदर गरम करवामा आवे चे तो का मफॉल फरनेस नी अंदर मा आपन वस्तो आपने खबर होई चोई है त्यार बाद चे e-fluorosense of a brick is due to the water हवे मित्रो आपने lecture number one मा जोयो तो के e-fluorosense कोने काने थाई चे तो एक तो वात आउसे soluble salt ने काने और बीजो आंसर आउसे मित तो alkalis ने काने हवे alkalis कोने के वामा हुसे तो के जे sulfate of sodium, potassium और जे calcium चे इने आपने कहिया चे alkalis आ आलकल इसने काने brick नी दरमा इ-fluorosense effect आपने जो आ मड़े छे अगर आपला questions नी बात करिये in which bone brick is land with its length in direction of the wall लेके for example आको एक brick चे मित्रो आ brick ने हूँ तेनी lengthwise चे ए लेड करूचू राखवामा आवे छे तो आ बोड ने सु केवा माँश है तो के ए stature bond अत्तर स्टेचर केवा माँश है आ जे width नो भाग चे ने header केवाई और जे length नो भाग चे ने stature केवाई ब्राबर आटली वसो आपने brick उपर खबर हुई जो है आगल क्वेशन चे इन वीच टाइप अफ बोड तेheडर आ डिस्टूबिटेड इवनली लमित्रो खास जाद राखो के जे फ्लेमिश बोड चे फ्लेमिश बोड नी अंदर जे जे एडिस्टूबिटर के वाँश है इवेंली इस्टूबिट थाला आश है फ्लेमिश बोड मा तेविच देते एक बोड नो क्वेशन चे इन वीच बोड header course is provided after 3 or 5 stretcher course like stretcher course छे 3-5 वकर let down थे या पची header course प्रोवाइड करिये तो एवा bond ने अपले कया bond थे वोलो किये छे तो के garden wall bond तरीक्या बराबर अगल question से which bond is considered as the strongest bond in a brick worth बराबर brick worth नी अंदर मा strongest bond करियो छे तो के English bond questions घनी बदी एक्जाम मा पूचायलो छे तो अहींते तमने सु छे conclusion नी कर से तो के साथी strongest bond करियो तो के English bond header course प्रोवाइड करियो मा आवे after 3-5 stretcher course पची तो एवा bond ने के वाई garden wall bond बराबर जो header से distributed होई evenly तो एवा bond ने के वाई flammish bond अने जो length जे प्रोवाइड करवा मा आवे होई length wise जो brick ने let down करियें तो इने के वाई stretcher याद रहे से आटली वस तो practice करता रहे सो याद रहे से अगल आपनो questions चे clay and silt contain good brick earth must at least the wall तो मैं तो खास जम राखो के clay and silt contain good brick earth मा कितला परसे दे हसे तो के 50 टका हसे अगल questions चे आपनो the brick used for a corner of wall of a structure are called as the wall जो brick ने आपने corner of walls मा यूज करियें तो एवा structure ने सुके हो मा आउसे तो के quins के हो मा आउसे quins याद रहे से त्यार बाद चे hollow brick सेना माटे यूज था से तो के hollow brick मित्रों पुवाइड करवा मा आवे चे insulation against the heat heat थे आपने insulation मरीश के एटला माटे आपने hollow brick यूज करिये चे आगल questions चे the deformation of shape of the brick caused by the rainwater falling on the hot brick हावे में त्रों जे गरम brick चे आ गरम brick उपर जो rainwater पड़े तो एन्ने काना brick नो safety formation था तो एन्ने आपना कया नाम थी उलकिये चे तो के 4 तरीख ही उलकिये चे ब्राबर आगर questions चे brick wall measured in a square meter if the thickness of the wall is the wall जो wall thickness चे मित्रों तमाई 10 cm हसे के तला centimeter हसे तो के जो तमारी thickness of wall चे ए 10 cm हसे तो एवी brick wall ने आपने measure करशू square meter ने अंदर मा अन्ने जेवोज भी जो questions चे मित्रों के आपने square meter मा के रे brick wall measure करशू तो के जो हनिंकों होई अथवा तो half brick wall अथवा तो partition wall होई तो एवा केस निदर मा जे brick wall चे ए measure करवामा आवे छे square meter मा आँ supervised instruction ने एक exam ने अदर मा आ questions चे मित्रों पुछा हैलो चे लेके आवा प्रकाना questions अपने खबर होई जुए आगल questions चे brick are burned at the temperature range of the world brick ने किटला temperature ने burn करवामा आवे छे तो के 900 थी लईने 1200 अन Celsius ताप मने मित्रों याद रखो 900 थी 1200 अन Celsius ताप मने हवे एक quote नो questions चे के strength based classification of brick चे एक कया quote ने अधर रधाई छे तो मित्रों याद राकोज एक strength चे 3102 ने अधर रधाई छे इना जे वो जे जो questions चे के जे practice of brick work चे एक कया quote मुझब करवामा आवे छे तो brick work practice चे मित्रों is 2212 12 ने मुझब करवामा आवे छे 2212 बरावर और strength पूछे तो 3102 अवे टेस्ट ने बात करिए तो कि जो test on brick चे एक कया quote ने अधर रहे छे तो कि 1077 1992 मुझब अया में तमने बदा जे quote ने questions चेक साधे करके रहा छे एतला कि याद राखवामा आपने feasible रहे हैं अवे एवीज देते हैं जो water absorption ने बात करिए तो water absorption for a good brick earth should not be more than the water वे तो खास्ती question सामबढ़ जो कि जे good brick earth चे water absorption केटला थी वदर ना हूँ जो ये तो कि 15% by its dry weight ब्राव 15% थी वदर ना हूँ जो ये good brick earth माटे पन तु तमने जो प्रस्ना पुछो मावे first class brick माटे किटलू हूँ जो ये तो कि 20% second class माटे तो कि 20 थी लाइने 22% third class माटे 22 थी लाइने 25% और जो 25% थी पन वदर रहे होई तो fourth class माँ अवेलेबल छें तो हवे जो में तो खाली good brick earth पुछे लूँ होई तो 15% दिया तरक पानो पंद फॉर्स, second, third अने fourth पुछें तो इना जे criteria चें ये आपने याद हसे तो चाल सें और आज एक good absorption चें कया code मुझव चें मित्रों तो याद राको 3495 मुझव फरिति आपने रिवाइस करिए के strength चें कया code मुझव 3102 हवे तो के good practice practice of brick earth चें brick work चें एक करना मुझव तो के double two, one two test house चे 10, double seven अने जो water absorption नी बात करिए तो 3495 मुझव आटली वस्तो तो अमारा code मुझव याद राकोना चे brick ना कोई पन questions एक माम मा exam मां पूछी सक्के चें एक वधरनानो questions चे reflectory brick are generally used to register the word तो मित्रों हमना आपने बात करिए देके reflectory brick चे ए सिना माटे यूस थाई चे तो के high temperature ने रजीस्ट करी सकी एना उमाटे ब्राबर आगर questions चे the thickness of one and half brick wall के लिए था से तो directly याद रखो one and half brick के दूझे one and half brick wall नी थीकनेस के लिए से तो के 3 जेटली ब्राबर ए ओच एक्वेशन थीकनेस ओफ two brick wall two brick पुझे तो 10 आउसे और one and half पुझे तो 3 आउसे हवे मित्रों खूबज अग्यतियों प्रस्ना चे the maximum permissible slenderness ratio of masonry wall masonry wall नो slenderness ratio के आपने तो केटलो आउसे 20 एकजामा घणिवधी उखद पुझाये लो प्रस्ना चे lining of furnace which brick use तो lining of furnace माटे कई brick use आसे तो के refractory brick हवे refractory brick छे मित्रों ए सेना माटे यूस आसे तो के high temperature ने resist करवा माटे ए पर हमना जो यू बराबर हवे तो के e-fluorescence of brick should not be more than the water अगर आपने जो यू गिया के e-fluorescence को ने काने थाई छे तो के soluble salt ने काने अथवा तो alkali ने काने पर तो केटला percentage थी वदर ना हो जो ये तो के बार percentage थी वदर ना हो जो ये खास याद रख पनूँ छे अगर आपने बात करिये के porcelin is made by heating of the water तो कोने गरम करवा थी आपने porcelin मले छे अगर आपने बात करिये in a dimensional test केटली number of brick यूस करवा मावे छे में तो खास नमरा कोके class test छे बराबर ये केना मुझब थाई छे तो के 1077 IS code मुझब केटला test छे में तो एक छे compressive strength बीजो छे में तो के dimensional test छे एक test छे में तो तमारो water absorption test छे चोथो test छे e-fluorescence test छे total 4 test छे ने केना मुझब थाई छे तो के 1077 मुझब हवे पुछवामा आई उच्छे के dimensional test ने अदर मा केटली नमुरों brick छे आपने चूज करीएँ छे तो खास याद राकोकेट 20 brick छे आपने यूज करीएँ छे रिंडमली बदबर नवी brick नो जत्तों आवेव होई तो आ brick मागदี้ 20 brick आपने रिंडमली चूज कर ली अने ये येनों dimensional टेस्ट करवामा आवे छें हावे बिजी एक वस्तु खास याद रखवा नीचे जो dimensional टेस्ट नी अंदरमा टोलरेंस के लिए जोए length नी अंदरमा प्लस और माइनस मित्रों आउसे 12 सेंटीमिटर अने वृत नी अंदरमा आउसे 6 सेंटीमिटर बराबर आवे आपले 20 ब्रिक लईए छे 20 तो ए मुझे अपले 20 ब्रिक चेदरमा प्लस और माइनस 12 सेंटीमिटर नों टफवाद आउतों होए बराबर लेंथ वाइस अने जो 6 सेंटीमिटर नों टफवाद आउतों विर्थ मां तो 40 सके छे बराबर आएक प्रकर्णों काई टेरिया छे इवरी तागर वाद चेके डेंसीटी ओफ ब्रिक एक ब्रिक नी डेंसीटी कितली है से मित्रों तो हसे 600 थी लईने उगणी 100 केजी पर मिटर क्यूँ ब्याद रखवानों चे 600 थी लईने उगणी 100 स्पेसिविक ग्रेविटी फोर हाड ब्रिक हाड ब्रिक नी स्पेसिविक ग्रेविटी केटली हसे तो के बेज एटली हसे अना आपन खबर हसे के स्पेसिविक ग्रेविटी चे मित्रों यूनीट होत्तों ना थी यतला के यह क्यों चे तो के यूनीट लेस छे आपन पुछाए छे, तो गणामदा विद्ध्या थी ने आव क्वेशन आवड तान थे पची क्वेशनस चे ब्रिक शूट नोट बी ब्रेकडाउन वें द्र ड्रोप इस धी वर्ण चो मित्रों first class brick छे तो first class brick अत्वा तो कोईपन brick छे एक मित्र थी आपड़े पच्छाडवामा आवे ड्रोप करवामा आवे तो ए तुटी जवी ना जोईए प्रस्नाबूच आए तो एक मित्र आंसर आउस है बराबर अगर questions चे brick suitable for high class brick machinery work तो high class brick machinery माटे कई brick यूज़ता से तो के modular brick अगर आपड़ा लेक्च नमबर वन मां जोई हो तो के modular brick ने कया नाम थी उलक्वामा आवे जगे तो standard brick और standard brick नू ताइमेंस है किटलो हो से तो के 90 बाई 9 बाई 9 जेटलो तो मित्रो आहा तो आज नो आपलो questions नो आपलो totally वीडियो one line questions से यहाँ पला complete थाई चे brick उपरना खास मित्रो brick उपरना जे one line questions से एक complete थाई चे तो मित्रो जो आटलो one line questions और लेक्च नमबर वन तमें जोई नाक्षो एटले तमरो यह brick नू कां complete थाई आसे ब्रीक नू जे घनू बदू चे परनतू दरेक दरेक वस्तो तमें प्रेक्टिस करवा जासो तमारी पासे टाइम होई तो तमें करी सको चो परनतू जो तमारी पासे टाइम नो होई अने हूँ तमने जेटली वस्तो का उचो इनने बराबर फोलो कर सो तो definitely exam clear थाई तो आपना लेक्टर नमबर थ्रीमा स्टोन वीस है बराबर त्या सुधी गुद्डे